Hello everyone, welcome to GATE Academy Plus. मैं हूं Venugopal Sharma और मैं आपको पढ़ा रहा हूं Strength of Materials. Last videos में हमने जो thermal stresses का टॉपिक है वो स्टार्ट किया था। मैंने आपको बताया था कि thermal stresses के लिए कंडीशंस क्या-क्या होती है, किन-किन कंडीशन में thermal stress जनरेट होता है और कब जनरेट नहीं होता है। मैंने आपको members in series and parallel के बारे में बताया था कि किस तरह से मेंबर्स इन सीरीज के प्रॉब्लम्स आपके सामने आएंगे, जिसमें हम लोगों को thermal stresses कैलकुलेट करने होंगे। उसके जो रिलेटेड कंसेप्ट थे वो हमने लास्ट वीडियोस में देख लिए हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो it's a request कि आप वो वीडियो जाकर के देखें। उन वीडियो की जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। उस वीडियोस को पहले आप देख लीजिए, फिर उसके बाद आप आज का ये जो वीडियो है, ये जो वीडियो मैं अभी आपके सामने लाया हूँ, इसे आप फिर देखिए, ताकि आपको यहाँ जो कंसेप्ट हम लोग हैंडल करने वाले हैं उसमें कोई भी प्रॉब्लम ना आ जाए। ठीक है, तो हम लोगों ने यहाँ पर डिफरेंट केसेस देखे थे सीरीज एंड पैरेलल के बारे में। मैंने आपको बताया था कि आपका जो नेट डिफॉर्मेशन होता है वो जीरो होगा अगर आपके जो वॉल्स होंगे that will be rigidly fix, और यहाँ पर आपका नेट डिफॉर्मेशन जीरो नहीं होगा अगर यहाँ पर यील्डिंग ऑफ सपोर्ट होगी या जिसको हम गैप कहते हैं, अगर वो वहां पर क्वेश्चन में गिवन होगा तो यहाँ पर आप लोगों को जो दोनों केसेस थे मैंने आपको बता दिए हैं। आज हम लोग जो अभी तक हम लोगों ने पढ़ा है thermal stresses में उस पे बेस्ड कुछ न्यूमेरिकल्स देखने वाले हैं। इसके साथ ही thermal stress के टॉपिक के साथ ही हमारा जो मॉड्यूल नंबर वन है वो कंप्लीट हो जाएगा। Then हम हमारा नेक्स्ट मॉड्यूल देखेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो लेक्चर। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, यहाँ पर डायग्राम देख सकते हैं आप। यहाँ पर मैंने एक स्टील और एल्यूमिनियम के बार्स को जोड़ दिया आपस में, तो ये कंपोजिट मेंबर का यहाँ पर आपके सामने प्रॉब्लम है जिसमें एक स्टील मेंबर है और दूसरा एल्यूमिनियम मेंबर है। क्वेश्चन है इस पे हमारे पास, determine the temperature increase that will cause compressive stress in composite rod of 36 megapascal. Take ES, that is the Young's modulus for steel, is equal to 207 gigapascal. Young's modulus for aluminium EA is equal to 73 gigapascal. Alpha for steel is equal to 20.9 into 10 power minus 6 per degree Celsius. Alpha A is equal to 23.9 into 10 power minus 6 per degree Celsius. ठीक है, यहाँ पर आप देखेंगे कि जो वॉल है और जो हमारा कंपोजिट मेंबर है इसकी लंबाई में कुछ डिफरेंस है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक गैप गिवन है आपको यहाँ पर 0.3 mm का। क्वेश्चन यही पूछ रहा है कि उस टेम्परेचर राइज की वैल्यू क्या होगी, यानी कि बेसिकली आपको चेंज इन टेम्परेचर पूछा जा रहा है। वो पूछ रहा है कि टेम्परेचर में कितना चेंज किया जाए कि ये जो गैप है वो यहां पर फिल हो जाए। ठीक है, so determine the increase in temperature that will cause a compressive stress of 36 megapascal. यहां पर जब हम टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे गैप फिल हो जाएगा। Then question में बोल रहा है कि जो मेंबर्स हैं उसमें 36 मेगापास्कल का स्ट्रेस इंड्यूस होना चाहिए।
तो सिंपल है यहाँ पर केस बहुत ज़्यादा। मैंने आपको इस तरह के केसेस के लिए कंपैटिबिलिटी इक्वेशन बताया है। कंपैटिबिलिटी इक्वेशन हम जानते हैं इस तरीके का होगा। यहाँ दो मेंबर हैं तो मैं लिखूंगा summation of del L T minus summation of del L is equal to gap. Gap यहाँ पर 0.3 mm मुझे गिवन है, ठीक है। ये हो जाएगा आपका alpha del T into L of steel plus alpha del T into L of aluminium minus P L upon A E for steel plus P L upon A E for aluminium, that will be equal to gap, that is 0.3, ठीक है। सो आप इसको अगर देखेंगे P by A for steel and P by A for aluminium, तो एक चीज आपको यहाँ पर समझ आएगी, ठीक है। यहाँ पर जो कंसेप्ट निकलेगा ये हमेशा सीरीज और पैरेलल के केस में दोनों में वैलिड रहेगा। हमने जो लास्ट वीडियो मैंने आपको बताया था उसमें मैंने बताया था कि जब पैरेलल का केस होता है, पैरेलल के केस में अगर मैंने यहाँ पर दो मेंबर लिए थे, this is A, A and B, ठीक है। सो ए एक मटेरियल था, बी दूसरा मटेरियल था। मैंने केस बताया था alpha B is greater than alpha A. अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो आप वीडियो जाकर के देख लीजिए ताकि ये न्यूमेरिकल्स बनाने में आपको आसानी हो, ठीक है। तो यहाँ पर अगर अल्फा बी बड़ा है अल्फा ए से तो ये ज़्यादा एक्सटेंड होगा और ये कुछ कम एक्सटेंड होगा, जिसके कारण मेंबर ए को, मटेरियल ए को टेंसाइल फोर्स फील होगा और मेंबर बी को कंप्रेसिव फोर्स फील होगा, और इस तरह से फाइनली दोनों एक इक्विलिब्रियम पॉइंट पे आते हैं। मैंने बताया था इस केस में भी जो पुल ऑन ए था that was equal to push on B, ठीक है। जितना फोर्स बी को फील होगा, बी क्योंकि कंप्रेस हो रहा है कायदे से, तो बी को एक कंप्रेसिव फोर्स फील होगा और ए को एक टेंसाइल फोर्स फील होगा, दोनों का मैग्नीट्यूड बराबर होगा। सेम जब हम लोग मेंबर्स इन सीरीज की बात करते हैं, ये था आपका members in parallel, this was about members in parallel. अब जब मेंबर सीरीज में होंगे तो क्या होगा? मेंबर्स इन सीरीज के लिए जैसे कि यहां पर मैं दो मेंबर्स ले लेता हूं, मेंबर नंबर वन एंड टू, इसको मैं यहां पर फिक्स कर देता हूं। अब इसको हीट करूंगा तो इस पर डेफिनेटली जो thermal stresses हैं वो इंड्यूस होंगे। तो देखेंगे जब ये दोनों एक साथ एक्सपैंड होंगे तब वॉल को ये पुश करेंगे, जिसके कारण वॉल एक रिएक्शन फोर्स सेटअप करेगा P, और इस रिएक्शन फोर्स P के कारण दोनों में ही कंप्रेसिव स्ट्रेस जनरेट होगा। अब आप यहां पर से देख पाएंगे, अगर मैं फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊंगा दोनों का, तो मैं प्रीवियसली भी ये चीज आपको बता चुका हूं कि दोनों कंपोनेंट में आपको सेम फोर्स मिलेगा, ठीक है। दोनों कंपोनेंट में, कंपोनेंट नंबर वन एंड टू, दोनों में सेम कंप्रेसिव फोर्स यहां पर आपको मिलेगा। तो यहां से एक अच्छा कंसेप्ट हमारे सामने निकल करके आ रहा है कि Thermal stresses के केस में चाहे मेंबर्स इन सीरीज का प्रॉब्लम हो चाहे मेंबर्स इन पैरेलल का प्रॉब्लम हो, जो नंबर ऑफ कंपोनेंट होते हैं उनमें टेम्परेचर चेंज के कारण जो लोड आता है उसका मैग्नीट्यूड सेम होता है। मेंबर्स इन पैरेलल में भी दोनों बार्स में आप देखोगे कि सेम मैग्नीट्यूड का फोर्स आ रहा था, सेम वैसे आप देखोगे मेंबर्स इन सीरीज में भी आपको जो भी मेंबर्स होंगे उनमें सेम फोर्स आएगा। यहां पर आपको देख के लग रहा होगा कि ये दोनों का डायग्राम, दोनों का जो क्रॉस सेक्शन एरिया है वो इक्वल है, इसलिए ऐसा हो रहा है। लेकिन अगर आप यहाँ पर इसकी जगह ऐसे मेंबर ले लेते हैं जो कि डिफरेंट क्रॉस सेक्शन एरिया के हैं, लाइक दिस, तो इस केस में भी आप पाएंगे फ्री बॉडी डायग्राम बनाने के बाद कि जो दोनों मेंबर, अगर मैं इस केस में भी ले लूं तो इस केस में भी मेंबर नंबर वन और मेंबर नंबर टू पे जो फोर्स आ रहा है दोनों का मैग्नीट्यूड अभी भी सेम है, ठीक है। तो यहां से एक चीज क्लियर हो गई हमको दैट फोर्स का नेचर कैसा होगा। फोर्स का नेचर होगा दोनों में बराबर होगा, दोनों में इक्वल मैग्नीट्यूड का फोर्स सेटअप होगा ड्यू टू thermal stresses, ठीक है। तो यहां पर जो हम P लिखते हैं, ये जो P लिखते हैं कंपैरेटिव इक्वेशन में, ये P दोनों के लिए सेम होगा, ठीक है, ये P दोनों के लिए सेम होगा। अब यहां पर स्ट्रेस दोनों में सेम हो जाएगा अगर दोनों का क्रॉस सेक्शन एरिया सेम है, ठीक है। तो इसको मैं इस तरह से लिख सकता हूं, चाहे सीरीज के लिए हो चाहे पैरेलल के लिए हो, for members in series, for members in series और पैरेलल। अगर मैं बात कर दूं कि मेंबर नंबर वन और मेंबर नंबर टू दो मेंबर हैं, तो दोनों केस के लिए ये जो मैं इक्वेशन लिखने वाला है वैलिड होगा, यानी कि P that is force on member number one will be equal to force on member number two, ये हमेशा वैलिड रहेगा। अब अगर दोनों का क्रॉस सेक्शन एरिया डिफरेंट है तो हम जानते हैं सिग्मा जो होता है that is force upon area. यहां से लिखता हूं, अगर एरिया डिफरेंट है तो डेफिनेटली स्ट्रेस डिफरेंट होगा, ठीक है। तो अगर क्रॉस सेक्शन एरिया A1 है मेंबर नंबर वन का, जो मेंबर नंबर वन है इसका क्रॉस सेक्शन एरिया A1 है, मेंबर नंबर टू का क्रॉस सेक्शन एरिया A2 है। सेम ऐसी यहाँ पर अगर मैं इसको मेंबर नंबर वन बोल दूं, इसको मेंबर नंबर टू बोल दूं, cross section area A1 and A2 यहाँ पर क्रॉस सेक्शन एरियाज हैं, तो यहाँ पर इसको लिख सकूंगा मैं P1 को लिख सकता हूँ सिग्मा वन A one and P2 को लिख सकता हूँ सिग्मा टू ए टू। तो यहाँ पर मुझे मिल गया दोनों मेंबर्स में जो इंड्यूस स्ट्रेसेस होते हैं उनके बीच में रिलेशनशिप, ठीक है। तो ये रिलेशनशिप आपको याद रखनी है। ये आसानी समझने में बस इतना सा कंसेप्ट मैंने लगाया कि दोनों मेंबर्स में जो फोर्सेस की वैल्यू होगी वो हमेशा सेम होगी। स्ट्रेस का फॉर्मूला होता है रेजिस्टिंग फोर्स अपॉन एरिया, ठीक है। जितना फोर्स उसमें एग्जर्ट होगा उतना ही फोर्स वो रेजिस्ट करेगा, ठीक है, यानी कि applied force यहाँ पर जो P फोर्स इस पे अप्लाई हो रहा है इस वॉल के द्वारा, उसको वो रेजिस्ट करेगा, ठीक है। सो यहाँ पर P बाई A से हम लोग P की वैल्यू निकाल सकते हैं, sigma into A, member number one के लिखूंगा sigma one A one, member number two के लिखूंगा सिग्मा टू ए टू। तो ये जो मैंने इक्वेशन लिखा है ये आपका दोनों केस में वैलिड है, चाहे वो सीरीज का केस हो चाहे वो पैरेलल का केस हो, ओके। तो ये जो कंसेप्ट है इसको हमको थ्रू आउट कैरी करके चलना है, ठीक। तो वापस हमारे क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन में हमको सिंपल पूछा है कि हमको टेम्परेचर फाइंड आउट करना है जिस पे जो मेंबर है हमारा, जो कंपोजिट मेंबर है, उस पे thermal stress जो जनरेट होगा उसका मैग्नीट्यूड 36 मेगापास्कल हो जाए, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर जो मेरा कंपैटिबिलिटी इक्वेशन है वो मुझे यूज करना है। क्वेश्चन को ज़्यादा आप लोग को ये नहीं सोचता है कि बहुत टफ है, बहुत ही ईजी लेवल के क्वेश्चन होते हैं। यहाँ पर जो मैंने आपको कंसेप्ट बताया एक एडिशनल चीज़ है आपके लिए, ठीक है। अगर आप इस इक्वेशन का यूज नहीं भी करते हो तब भी आप लोग आराम से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, क्योंकि इस इक्वेशन यूज करके हम लोग पी फाइंड आउट कर लेते हैं। मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया है कि इस इक्वेशन का यूज करके हम लोग पी फाइंड आउट कर लेंगे, क्योंकि पी सब में सेम होगा। पी फाइंड आउट हो गया, पी फाइंड आउट होने के बाद हम लोग अलग अलग मेंबर्स का जो स्ट्रेस है वो sigma equal to P by A से हम लोग सॉल्व करके निकाल सकते हैं, ठीक है। तो इस इक्वेशन को सॉल्व करते हैं, सारी वैल्यूज हम लोग यहाँ पर पुट करते हैं और देखते हैं यहाँ पर स्ट्रेस की वैल्यू क्या आएगी, ओके। अगर आप चाहें तो यहाँ पर इस इक्वेशन को मॉडिफाई कर सकते हैं यूजिंग दैट इक्वेशन जो मैंने लिखा है, sigma one A one equal to sigma two A two. ये जो मैं एक आपको प्रॉपर्टी बताया हूँ thermal stresses में, एक जो इक्वेशन बताया इसको यूज करते हुए आप चाहें तो स्टील वाला ये जो आपकी इक्वेशन टर्म लिखी हुई है, जो ये जो आपने फॉर्मूला लिखा है स्टील के लिए और ये जो फॉर्मूला आपने लिखा है एल्यूमिनियम के लिए, इसको आपस में आप कन्वर्ट कर सकते हो और इस इक्वेशन में सिर्फ एक अननोन रह जाएगा, ऐसा आप कर सकते हो, ठीक है। तो यहां हो जाएगा sigma S A S is equal to, मैं लिखूंगा sigma aluminium into area of aluminium. अब आप देख सकते हैं डायग्राम से कि area of aluminium is equal to area of steel है, तो basically sigma S that is P S upon A S will be equal to P A upon A A, दोनों की वैल्यू बराबर हो जाएगी। आप स्ट्रेस यहां से इक्वेशन से कॉमन निकाल सकते हो। सॉल्व करने से पहले जब आप इस इक्वेशन को देखेंगे ध्यान से तो आपको समझ आएगा कि इस क्वेश्चन में हमारे पास जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है वो गिवन नहीं है। Area of cross section given नहीं है, बट हमने अभी भी देखा कि दोनों में जो लोड है वो इक्वल है, तो चाहो तो मैं लोड को यहाँ से कॉमन निकाल सकता हूँ। तो ये जो P का टर्म है यहाँ पर वो यहाँ से कॉमन निकल जाएगा। आप देखेंगे डायग्राम में कि दोनों का एरिया जो है वो डायग्राम से आपको समझ आ रहा है that area of steel is equal to area of aluminium भी है। तो इस इक्वेशन से मैं एरिया को भी कॉमन निकाल सकता हूं। तो इस इक्वेशन को मैं मॉडिफाई करके लिख सकता हूं alpha del T L for steel, steel plus alpha del T into L for aluminium माइनस ये आपका P बाई ए यहाँ कॉमन आ गया, ठीक है, into L by E of steel plus L by E of aluminium is equal to 0.3। Now P by A जो है, P by A that is stress, sigma is equal to P by A। अब स्ट्रेस की जो वैल्यू है आपको वो क्वेश्चन में गिवन है 36 मेगापास्कल, तो यहाँ मैं 36 मेगापास्कल पुट कर सकता हूँ या इसको लिख सकता हूँ मैं 36 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, ठीक है। तो हमारा जो, क्योंकि हमने जितनी भी लेंथ यहाँ पर ली है सारी लेंथ डायग्राम में आप देख सकते हैं एम एम में है, तो मैं मेगापास्कल को न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में कन्वर्ट कर देता हूँ। यहाँ से सारी वैल्यूज अब हमको पता है यहाँ पर इस इक्वेशन में, इस सारी वैल्यूज को हम पुट करते हैं और देखते हैं यहाँ पर कि चेंज इन टेम्परेचर की वैल्यू क्या आती है। सॉल्व करेंगे इस इक्वेशन को तो हमको मिल रहा है del T is equal to 37.75 degree Celsius. So this is the required change in temperature. जितना टेम्परेचर चेंज करने के बाद जो स्ट्रेस है मेंबर्स में वो 36 मेगापास्कल हो जाएगा, ठीक है। तो आई होप ये कंसेप्ट आपको क्लियर हुआ होगा। सिंपल यहाँ पर आपको हमेशा दो चीजें ध्यान रखनी है जो मैं आपको रिपीट कर देता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको याद रखना है जो फोर्सेस हैं वो हमेशा सेम होंगे, चाहे आपका मेंबर पैरेलल में हो चाहे सीरीज में हो, दोनों में हमेशा इक्वल लोड जो है वो शेयर होगा, ठीक है, due to change in temperature. ये पहला चीज है। तो हमको हमेशा याद रखना है sigma one A one equal to होगा सिग्मा टू ए टू। अगर यहाँ पर स्पेशल केस जो हमको मिला कि ए वन अगर ए टू के बराबर हो जाए तो डेफिनेटली सिग्मा वन इक्वल टू मुझे सिग्मा टू मिलेगा, ठीक है। और इस इक्वेशन को जो हम लोग लिखते हैं compatibility equation, that is summation of del L T minus summation of del L is equal to gap, इसको मैं जो एक्सपेंड करके लिखता हूं that is alpha del T into L for first material plus alpha del T into L for second material minus P L upon A E for the first material plus P L upon A E for second material is equal to zero. और gap, I can write gap अगर गैप है यहाँ पर, ठीक है। तो ये जो टर्म होता है ये वाला, इसको मैं अगर इस टर्म को फिर से लिख देते हैं, देन उसके बाद इस टर्म को लिख सकता हूं मैं minus P one by A को मैं लिख सकता हूं sigma one L one by E one plus sigma two L two by E two. इसको मैं चाहूं तो इस फॉर्म में भी लिख सकता हूं, स्ट्रेसेस के फॉर्म में भी लिख सकता हूं, ठीक है। अब अगर ये केस होता है इसमें that is sigma one equal to sigma two हो जाता है, तो यहां से सिग्मा वन कॉमन निकल जाएगा और इसको मैं लिख पाऊंगा आगे sigma L one by E one plus L two by E two equal to gap, ठीक है। ये टर्म मैं आगे कैरी करते हुए चल रहा हूं। अगर मान लो ऐसा नहीं होता है, that is A one is not equal to A two, अगर ये केस मिल रहा है तो हम क्या कर सकते हैं उस केस में ए वन और ए टू की वैल्यू पुट करके सिग्मा टू और सिग्मा वन की रिलेशनशिप ड्रॉ कर सकते हैं लाइक दिस, ठीक है। Let us take A two by A one कोई वैल्यू आती है, let us take it x, x करके कोई वैल्यू आती है, तो sigma one will be equal to x time of sigma two, ये हो जाता है। फिर सेम इक्वेशन में इसी इक्वेशन को आगे कैरी फॉरवर्ड करता हूं मैं, तो पहला टर्म स्टार्टिंग का टर्म में कोई चेंजेस नहीं आएंगे आपके, चेंजेस यहाँ आएंगे, इस वाले टर्म में आएंगे, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर फिर वही सिग्मा वन को मैं सिग्मा टू के टर्म में लिख दूंगा, तो ये हो जाएगा x sigma two L one by E one, ठीक है। ये हो जाए, यहाँ पर सिग्मा वन की जगह एक्स सिग्मा टू आ जाएगा, ठीक है, plus sigma two L two by E two, ये इक्वेशन इक्वल टू गैप हो जाएगा। इस पूरे इक्वेशन को मैं सॉल्व कर लूंगा तो मुझे फिर वहां से सिग्मा टू का वैल्यू मिल जाएगा। या एक ये तरीका होता है। दूसरा तरीका मैं आपको जो हमेशा बताता हूं, अगर यहाँ पर दोनों का एरिया डिफरेंट है, ठीक है, तो और अगर आप ये वाला जो पार्ट है अगर ये नहीं करना चाहते हो, अगर ये जो मैंने ऑपरेशन किया है यहाँ पर, अगर आप ये वाला पार्ट अप्लाई नहीं करना चाहते हो तो उस केस में आपको कुछ भी नहीं करना है, आप डायरेक्टली जो लोड है P उसको फाइंड आउट कर लीजिए। Then sigma one and sigma two find out करने के लिए आप यहाँ से जो आपने P की वैल्यू निकाल ली है, लिख देता हूँ यहाँ पर मैं आपके लिए फाइंड आउट P, यहाँ से P फाइंड आउट कर लीजिए, ठीक है। ये आपका एक तरीका होगा, P फाइंड आउट करके sigma one equal to P by A one and sigma two equal to P by A two करके भी आप जो मेंबर्स है उनमें स्ट्रेसेस निकाल सकते हैं। ये कंसेप्ट मैंने प्रीवियसली भी आपके साथ डिस्कस किया हुआ है। सो आई होप ये वाला जो Numerical है, इस तरीके का जो कंसेप्ट है वो आपको समझ आया होगा। जो मैंने फोर्सेस का लॉजिक बताया वो भी आपको क्लियर हुआ होगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन का डायग्राम आप देखेंगे, यहाँ पर मैंने सिंपल एक सिंपल जो सीरीज का प्रॉब्लम होता है उसको थोड़ा सा यहाँ पर एक डिफरेंट डायग्राम से रिप्रेजेंट किया है ताकि इस तरह के क्वेश्चन भी आप आराम से बना पाए। यहाँ पर देखिए हम लोग जनरली जो गैप वाला प्रॉब्लम देखते हैं, गैप में गैप या तो वॉल के लेफ्ट साइड या तो राइट साइड में आपको दिया हुआ होता है। यहाँ पर मैंने जो दो मेंबर जिनसे मिलकर के हमारा एक कंपोनेंट बना है उनके बीच में गैप दे दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर जो कंसेप्ट होगा वो भी सेम होगा, इस तरह के क्वेश्चन में भी जो कंसेप्ट लगेगा वो भी सेम होगा। डायरेक्टली आप यहाँ पर जो हमारा कंपैटिबिलिटी इक्वेशन होगा उसको अप्लाई करके इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर सकते हो, इसमें भी कोई चेंजेस नहीं आएंगे, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं हम लोग। हमारे पास क्वेश्चन है at room temperature 21 degree Celsius a gap 0.5 mm exists between the ends of rod as shown in figure। आप देख सकते हैं दोनों रॉड्स के जो एंड्स हैं उसके बीच में यहाँ पर 0.5 mm का यहाँ पर गैप है।
At a later time when temperature is increased to 160 degree Celsius, determine the normal stress in aluminium rod and change in length in the aluminium rod. ठीक है, तो यहाँ पर आपको बोल रहा है कि इनिशियली जो जो बार है रूम टेम्परेचर पे है, टेम्परेचर हमारे पास 21 डिग्री सेल्सियस, सम, कुछ समय बाद टेम्परेचर हम 160 डिग्री सेल्सियस कर देते हैं, तो यहाँ पर हमारा कितना स्ट्रेस डेवलप होगा इन एल्यूमिनियम रॉड और एल्यूमिनियम रॉड के लेंथ में कितना चेंज आएगा, ये आपको पूछा है। ठीक है, तो बहुत ही आसान सा कंसेप्ट है, जैसा कि हम हमेशा जानते हैं ये दोनों जो है वो लोग एक्सपैंड होंगे अब। ठीक है, जब इसका टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे हम लोग, इनिशियली जो टेम्परेचर था वो 21 डिग्री सेल्सियस था, इसको बढ़ा के हम ले जा रहे हैं 160 डिग्री सेल्सियस पर। ठीक है, तो हीटिंग का केस है बेसिकली, तो हीट होगा जब ये, तो कुछ समय बाद ये जो गैप है ये फिल हो जाएगा। ठीक है, गैप फिल होने के बाद इन दोनों जब कांटेक्ट में आ जाएंगे तो एक दूसरे के ऊपर फिर इन लोग फोर्स एग्जर्ट करेंगे। ठीक है, जब फोर्स एग्जर्ट करेंगे तो उसके बाद जब एक गैप फिल हो जाएगा तो उसके बाद ये फर्दर इन लोग इलोंगेट नहीं हो पाएंगे, है ना। यानी कि अगर ये गैप नहीं होता, यहाँ पर स्पेस होता, दोनों बार्स अगर फ्री होते तो उस केस में दोनों फ्री एक्सपांशन देते। कितना फ्री एक्सपांशन देते? Alpha del T into L, ये इन लोग का फ्री एक्सपांशन होता। बट क्योंकि इतना ही स्पेस अवेलेबल है, इस ये स्पेस जब फिल हो जाएगा दोनों कॉन्टेक्ट में आ जाएंगे, कॉन्टेक्ट में आ जाएंगे तो एक फोर्स एग्जर्ट करेंगे और उसके बाद ये इन दोनों का आपस में बढ़ पाना, क्योंकि जैसे ही इन दोनों ये गैप फिल हो जाएगा लाइक this, आप देखेंगे एल्यूमिनियम और स्टील कॉन्टेक्ट में आ गया, उसके बाद ये लोग फर्दर मूव नहीं कर पाएंगे। Then इन लोग चाहे एक दूसरे को पुश कर लें, लेकिन ओवरऑल जो चेंज इन लेंथ मिलेगा वो जीरो हो जाएगा। ठीक है, तो यहां पर हम लोग देख सकते हैं कि दोनों का जो रिलेशनशिप बन रहा है यहां पर, that is summation of del L T minus summation of del L is equal to gap. ठीक है, यही इक्वेशन जो हम, जिसको हम कंपैटिबिलिटी इक्वेशन बोलते हैं, यहाँ पर ये भी वैलिड रहेगा। ठीक है, सारी वैल्यूज मैं यहाँ पर पुट कर देता हूँ। ये हो जाएगा alpha del T into L for steel plus alpha del T into L for aluminium minus P L upon A E for steel plus P L upon A E for aluminium is equal to gap. Gap है हमारे पास 0.5। सिंपल हो गया, देख सकते हैं बिना किसी कॉम्प्लिकेशन के हमने डायरेक्टली जो हमारा कंपैटिबिलिटी इक्वेशन है यहाँ पर अप्लाई कर दिया है। ठीक है, यहाँ से हम लोग सॉल्व करके लोड की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने बताया, अगर आपको लोड नहीं डायरेक्टली स्ट्रेस फाइंड आउट करना है तो यहाँ पर एक स्टेप आपको और ऐड करना पड़ता है। ठीक है, लेंथ ऑफ क्वेश्चन सेम रह जाता है, चाहे आप स्ट्रेस बाद में निकालो या फिर इनिशियली इस, इस इक्वेशन को आप स्ट्रेस के टर्म में लिख लो, सेम थिंग है। बट मैं प्रीफर करता हूं कि पहले आप लोड निकाल लो, उसके बाद आप फिर स्ट्रेस कैलकुलेट कर सकते हो, वो बहुत आसान पड़ता है हमको। तो लिख लेते हैं, सारी वैल्यूज यहाँ पुट करते हैं हम लोग, और वैल्यूज पुट करने के बाद हम लोगों को जो लोड की वैल्यू है वो मिल जाएगी।
तो वैल्यूज पुट करता हूं मैं। अल्फा की value alpha S, alpha S हमको क्वेश्चन में गिवन है 17.3 into ten power minus six into del T, that is change in temperature हो जाएगा आपका 160 माइनस 160 माइनस 21। फाइनल टेम्परेचर हमको 160 डिग्री सेल्सियस बोला, इनिशियल टेम्परेचर 21 है, सो डेल टी मिल गया into length of steel, steel की लेंथ हमारे पास 250 mm, ये वाला टर्म कंप्लीट हो गया। देन प्लस इसकी वैल्यू लिखते हैं अब, alpha for aluminium that is 23.9 into ten to power minus six into del T that is 160 minus 21 into length of aluminium that is 300 mm, ठीक है, ये भी कंप्लीट हो गया। आगे लिखते हैं minus P into L, length of steel, length of steel आपके पास 250 upon area of steel, area of steel question में गिवन है double seven four M M square into E, Young's modulus of steel, Young's modulus of steel हमको 190 गीगा पास्कल गिवन है, इसको मैं कन्वर्ट कर लूंगा न्यूटन पर, अ, एम एम स्क्वायर में, तो 160 into ten power three newton पर एम एम स्क्वायर लिख सकता हूँ। साथ ही साथ इसको भी कन्वर्ट कर लेते हैं हम लोग, ये हो जाएगा जो यंग्स मॉडुलस ऑफ एल्यूमिनियम है ये हो जाएगा 72 into ten power three newton पर एम एम स्क्वायर, ठीक है। वैल्यूज लिख देता हूँ यहाँ पर मैं, ये हो जाएगा स्टील के लिए 190 into ten power three plus आगे लिखते हैं एल्यूमिनियम के लिए, ये हो जाएगा P into length of aluminium that is 300 upon area of aluminium that is 1806 into Young's modulus for aluminium that is 72 into ten power 3, okay, is equal to gap हमारे पास है 0.5। इक्वेशन को हम सॉल्व करते हैं, ठीक है, तो सॉल्व करने पे हमको P की वैल्यू मिल जाएगी। सो, P हमको मिल रहा है सॉल्व करने पे, P इक्वल टू आ रहा है 273964.22 न्यूटन्स। न्यूटन्स में इसलिए आ रहा है, आप देख सकते हैं मैंने यंग्स मॉडुलस की जो वैल्यूज है वो न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में रखी है। ओके, तो हमको ये जो P लोड भी है वो भी मुझे न्यूटन में ही मिलेगा, ठीक है। So this is the value of load. चाहो तो आप इसको किलो न्यूटन में भी कन्वर्ट कर सकते हो, लिख सकता हूं मैं इसको किलो न्यूटन में, P इक्वल टू हो जाएगा 273.96 किलो न्यूटन अप्रॉक्स इतना यहाँ पर मिल जाएगा मुझे इन किलो न्यूटन्स। नाउ हमको दो चीजें पूछी है, that is normal stress in aluminium rod, ठीक है। जैसा कि मैंने बताया है लोड जो होता है वो दोनों में सेम रहता है, प्रीवियसली हम इस चीज को कई बार डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी। सो निकाल लेता हूं मैं normal stress, that is sigma on aluminium rod will be equal to P upon area of aluminium rod. ये मिल जाएगा, P की वैल्यू पुट कर देता हूं two seven three nine six four point double two upon area of aluminium है 1806। This will be the stress और normal stress in aluminium. Solve कर लेते हैं इसको।
So stress in aluminium sigma A आ रहा है 151.69 newton per mm square. Okay, so this is the stress in aluminium rod. Then बोल रहा है change in length of aluminium rod. अब आप देखिए दोनों जो रॉड्स हैं स्टील की और एल्यूमिनियम की, दोनों की लेंथ में कुछ ना कुछ चेंज हुआ है, तभी जाकर के ये गैप भरा है। टोटल गैप हमारे पास है 0.5 mm, जिसमें से कुछ हिस्सा एल्यूमिनियम फिल कर देगा और कुछ हिस्सा स्टील फिल कर देगा। ठीक है, तो हम लोग यहाँ पर क्वेश्चन के हिसाब से हमको एल्यूमिनियम का चेंज इन लेंथ पूछा है कि एल्यूमिनियम का लेंथ कितना इंक्रीज होगा इस गैप को भरने में। बेसिकली वही पूछा है आपसे, change in length of aluminium, क्योंकि जब एक बार एक गैप भर जाएगा उसके बाद कोई फर्दर चेंज इन लेंथ आपको देखने को नहीं मिलेगा। ठीक है, ओवरऑल चेंज इन लेंथ बोलना है यहाँ पर ज्यादा सही रहेगा। ओवरऑल चेंज इन लेंथ देखने को नहीं मिलेगा। हो सकता है टेम्परेचर बढ़ाने पे एल्यूमिनियम इसको स्टील को और पुश करे, ठीक है, लेकिन आफ्टर अ सर्टेन गैप, ये जब गैप भर जाएगा उसके बाद ये हमारा जो एल्यूमिनियम है इससे फर्दर कोई इलोंगेशन आपको देखने को नहीं मिलेगा। ठीक है, तो निकाल सकता हूं मैं change in length of the aluminium. अब ये चेंज इन लेंथ कैसे निकलेगी, देखिए इस लेंथ को निकालने का तरीका क्या होगा। क्या मैं directly del L equal to P L upon A कर पाऊंगा, या फिर डेल एल की value that is change in length of aluminium होगा alpha del T into L. अगर ध्यान दे तो ना तो ये करेक्ट आंसर है ना तो ये करेक्ट आंसर, दोनों ही यहां पर रॉन्ग आंसर है, दोनों से आपको आंसर नहीं मिलेगा। चेंज इन लेंथ कैसे निकालेंगे आप लोग, आपको ये चीज समझनी है कि भाई जब इसका मैंने टेम्परेचर चेंज किया, ठीक है, तो उस केस में फ्रीली इलोंगेट होना चालू हुआ, लेकिन फ्रीली इलोंगेशन होने के बाद जब ये गैप भर गया, उसके बाद जब एल्यूमिनियम और स्टील कांटेक्ट में आ गए तो इन दोनों ने एक दूसरे के ऊपर म्यूचुअल फोर्स अप्लाई किया जिसका मैग्नीट्यूड P है। ठीक है, तो अब हम लोग इसको कैसे स्टडी करेंगे, इसको स्टडी करेंगे इस तरह से कि एल्यूमिनियम जो था, दिस इज एल्यूमिनियम, ये इतना फ्री एक्सपांशन दे सकता था। सिमिलर जो कंसेप्ट है पहले मैंने डिस्कस कर चुका है, तो ये इतना फ्री एक्सपांशन दे सकता था, that is del L T of aluminium, value होगी इसकी alpha del T into L for aluminium, इतना ये एक्सपांशन दे सकता था पहले। ठीक है, अब क्योंकि कांटेक्ट में आने के बाद एल्यूमिनियम और स्टील एक दूसरे पर फोर्स एग्जर्ट कर रहे हैं, तो इस पे फोर्स एग्जर्ट हुआ कुछ पी, तो मैं मानूंगा कि ये जो एल लेंथ ऑफ एल्यूमिनियम था इसमें पी फोर्स लगने के कारण, पी फोर्स लगने, ये पी फोर्स लगने के कारण इसमें रिडक्शन इन लेंथ होगा, क्योंकि पी का नेचर कंप्रेशन है, रिडक्शन की वैल्यू होगी पी एल अपॉन ए ई। अब जो net change in length of aluminium मिलेगा that is del that is net change in length summation of del L for aluminium, और लिख सकते हैं del L net for aluminium, ये मिलेगा आपको del L T for aluminium minus del L for aluminium, यानी कि alpha del T into L for aluminium minus P L upon A E for aluminium. इसको पी एल अपॉन ए को आगे मैं लिख सकता हूं alpha del T into L for aluminium minus sigma aluminium into length of aluminium upon Young's modulus of aluminium. ठीक है, वैल्यूज पुट करते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। So del L net for aluminium will be alpha, that is twenty-three, 23.9 into 10 power minus three minus six, sorry 23.9 into 10 power minus 6 into del T, that is 160 minus 21 into length, that is 300 minus PL upon A या फिर sigma A L A upon E। Sigma A निकाल चुका हूं मैं 151.69 into length of aluminium, that is 300 upon Young's modulus, that is 72 into 10 to power 3। Solve कर लेते हैं, मुझे नेट चेंज इन लेंथ मिल जाएगा। सो डेल एल नेट यहां पर आ रहा है 0.364 mm। So this is the net change in length of aluminium. अगर आप चाहें, हालांकि क्वेश्चन में नहीं पूछा है, but net change in length आप सेम इसी कंसेप्ट को यूज करते हुए स्टील के लिए भी निकाल सकते हैं, स्टील में इंड्यूस आप स्ट्रेसेस भी फाइंड आउट कर सकते हैं। तो आई होप ये क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। आपने नोटिस किया होगा कि हम लोग सिंपली कोई भी क्वेश्चन हो, हम लोग सिंपल जो हम लोग अभी तक जो प्रीवियस वीडियो से मैंने कंपैटिबिलिटी इक्वेशन आपको बताया है, सिंपल वही इक्वेशन लिखते हैं, उसमें वैल्यूज पुट करते हैं और इक्वेशन सॉल्व हो जाता है। ठीक है, सिंपल से कंसेप्ट रहते हैं यहाँ पर। यहाँ पर मैं इतना डिटेल में आपको इसलिए बता रहा हूं ताकि जो जो यहाँ पर इवेंट्स हो रहे हैं, जो यहाँ पर फोर्सेस का जो नेचर है वो सब आपको क्लियर रहे, आपके जो कंसेप्ट्स है वो क्लियर रहे। अदरवाइज सिर्फ आप फॉर्मूले में वैल्यू पुट करके अगर आप सिर्फ आंसर लाते हो तो आपका कोई भी कंसेप्ट नहीं बनेगा। हो सकता है कि कहीं किसी क्वेश्चन में जाकर के आप फंस जाओ। तो आपका जो कंसेप्ट है, जो ग्रास रूट लेवल का नॉलेज है वो क्लियर होना चाहिए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, यहाँ पर हमको एक कॉपर रॉड दिया हुआ है जिसको एनवेलप किया हुआ है स्टील ट्यूब ने। स्टील ट्यूब का जो आउटसाइड डायमीटर है दैट इज 30 mm, जो इनसाइड डायमीटर है दैट इज 20 mm, ठीक है। आउटसाइड एंड इनसाइड डायमीटर जो है वो आपको यहाँ पर गिवन है 30 mm एंड 20 mm। Then जो रॉड है कॉपर की, कॉपर रॉड का जो डायमीटर है दैट इज 15 mm, ओके। इनिशियल जो टेम्परेचर है इस सेटअप का वो T1 है और जो फाइनल टेम्परेचर है T2 that is 200, ठीक है। Initial temperature 10 degree Celsius, final temperature 200 degree Celsius. इनके जो एंड्स हैं, ये जो इनके एंड्स दिख रहे हैं आपको, इसको आपस में रिजिडली कनेक्ट कर दिया गया है, यानी कि ये दोनों एक दूसरे के रिलेटिवली मूव नहीं कर सकते, दोनों एक साथ या तो एक्सपैंड होंगे या तो एक साथ कॉन्ट्रैक्ट होंगे। अब यहां पर आप देखेंगे स्टील ट्यूब का जो यंग्स मॉडुलस है वो हमको गिवन है। स्टील ट्यूब का जो यंग्स मॉडुलस है दैट इज 2.1 into ten to power five newton per M M square. Alpha that is coefficient of linear expansion आपको गिवन है स्टील के लिए 11 into ten power minus six per degree Celsius. Copper rod के लिए हमको गिवन है यंग्स मॉडुलस की value 1 into ten power five newton per M M square and the coefficient of linear expansion हमको गिवन है कॉपर के लिए alpha C is equal to 18 into ten power minus six degree per degree Celsius. आप देखेंगे कि कॉपर का जो कोफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपांशन है alpha C is greater than alpha S. तो मैंने आपको बताया है कि जब मेंबर्स इन पैरेलल का कंसेप्ट हम लोग देखे थे, तो जब मेंबर पैरेलल में होते हैं तो जिस मेंबर का कोफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपांशन ज्यादा होता है उसमें कंप्रेशन जनरेट होता है और जिसका कम होता है उसमें टेंशन जनरेट होता है। यानी कि कॉपर रॉड में हमारे कंप्रेशन जनरेट होगा, कॉपर रॉड में होगा कंप्रेसिव स्ट्रेस, कंप्रेसिव स्ट्रेस एंड जो हमारा स्टील रॉड है, जो हमारा स्टील ट्यूब है, सॉरी स्टील ट्यूब जो है, स्टील ट्यूब में जनरेट होगा आपका टेंसाइल स्ट्रेस, टेंसाइल स्ट्रेस, ठीक है। ये जो कंसेप्ट है मैंने प्रीवियसली जो वीडियो है उसमें कवर करे हुए हैं कि जिस मटेरियल का अल्फा ज्यादा होता है इन केस ऑफ पैरेलल उसमें कंप्रेशन आएगा और जिसका अल्फा कम होगा उसमें टेंशन आएगा, ठीक है। तो यहां पर हमने कंपैटिबिलिटी इक्वेशन देखा था, that is epsilon one plus epsilon two equal to alpha two minus alpha one into del T, या फिर अगर आप ए और बी के टर्म्स में देखे थे हम जो उसको उस टर्म में लिखे तो epsilon A plus epsilon B is equal to alpha B minus alpha A into del T था, जहां अल्फा बी था ग्रेटर देन अल्फा ए, ठीक है।
ये था मेंबर ए में होने वाला स्ट्रेन और ये था मेंबर बी में होने वाला स्ट्रेन। ये मैंने लास्ट वीडियो में आप लोगों को ये वाला कंसेप्ट डिस्कस किया हुआ है, अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो आप जा करके वो वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हमारे पास जो दो मेंबर है वो है स्टील एंड कॉपर, तो हम S and C as a subscript use करते हैं। तो लिख सकता हूँ epsilon C plus epsilon S is equal to alpha. अब यहाँ पर मैंने बताया है ये वाला जो टर्म होगा जो पहले आएगा अल्फा वो होगा बड़ी वाली वैल्यू। तो हमने देखा जो अल्फा है कॉपर का बड़ा है, तो लिखूंगा alpha of copper minus alpha of steel into del T. ये हमको हमेशा याद रखना है। जो राइट हैंड साइड है इसमें जो हम लोग दोनों अल्फा को आपस में सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो उसमें हमेशा अल्फा की बड़ी वैल्यू को अल्फा की छोटी वैल्यू से माइनस करेंगे। ये जो रिलेशनशिप आता है ये मैंने प्रीवियसली कवर किया हुआ है, ठीक है। नाउ इसको मैं लिख सकता हूं एप्सिलॉन सी को sigma C divided by E C using Hooke's law plus sigma S upon E S is equal to alpha C minus alpha S into del T, ठीक है। अब जैसे कि मैंने प्रीवियसली बताया, चाहे मेंबर पैरेलल में हो चाहे मेंबर सीरीज में हो, दोनों में लगने वाले फोर्सेस इक्वल होते हैं। पैरेलल में एक में पुश होता है तो दूसरे में पुल होता है, लेकिन जो सीरीज वाले प्रॉब्लम होते हैं उसमें दोनों में पुश यानी कि दोनों कंप्रेशन में होते हैं। यहाँ पैरेलल और सीरीज में बस ये डिफरेंस है, ध्यान रख, ध्यान दे दीजिएगा यहाँ पर कि जो एक मेंबर है वो tensile force tensile stress bear कर रहा है तो दूसरा कंप्रेसिव फोर्स या कंप्रेसिव स्ट्रेस बियर कर रहा है। लेकिन आपके जो सीरीज का प्रॉब्लम होता है, सीरीज के प्रॉब्लम में दोनों में कंप्रेशन होगा या तो दोनों में टेंशन होगा, किसी एक में टेंशन और दूसरे में कंप्रेशन ऐसा नहीं होगा, ठीक है। तो यहां पर मैं लिखता हूं for parallel, for members in parallel, in parallel, for members in parallel मैंने देखा था जो दोनों में फोर्स बराबर होता है यानी कि compressive force is equal to tensile force होगा। तो कंप्रेसिव फोर्स किसमें लग रहा है? कंप्रेसिव फोर्स या कंप्रेस कंप्रेसिव फोर्स लग रहा है हमारे कॉपर रॉड में और टेंसाइल फोर्स लग रहा है स्टील रॉड में। तो compressive force that is PC, that is force in copper, this is force in copper, this will be equal to tensile force that is PS, that is nothing but force in steel, ठीक है। नाउ हम जानते हैं sigma equal to P by A, तो वहां से P की वैल्यू लिख सकता हूं मैं sigma C into A C is equal to sigma S into A S. ये ये वाला जो हमने एक्सप्रेशन है वो प्रीवियस न्यूमेरिकल्स में भी डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। अब तक ये आपको समझ आ गया होगा कि इसका क्या यूज है। अब यहां से मैं सिंपल जो स्ट्रेसेस है, दोनों स्ट्रेसेस जो मेरे पास सिग्मा सी सिग्मा एस, उसके बीच में रिलेशनशिप ड्रॉ कर लूंगा और उसके बाद इस इक्वेशन को और इस इक्वेशन को, let us say this is equation number one, this is equation number two, यहां से जो कंक्लूजन मिलेगा इक्वेशन नंबर टू से उसको वापस मैं इक्वेशन नंबर वन में पुट करके सॉल्यूशन ले आऊंगा, ठीक है। सो A C and A S की वैल्यू पुट कर देते हैं यहाँ पर, तो सिग्मा सी हो जाएगा A C, that is area of copper rod, this will be equal to pi by 4 into diameter. Diameter given है हमको कॉपर रॉड का 15 mm, तो 15 mm square is equal to sigma S into A S, area of steel tube pi by 4, outer diameter 30 mm square minus inner diameter है 20 mm स्क्वायर। सॉल्व कर लेते हैं इसको, तो सिग्मा सी मिल रहा है मुझे 2.22 टाइम्स ऑफ सिग्मा एस। ठीक है, इस वैल्यू को, इस वैल्यू को मैं पुट कर देता हूं इसको इक्वेशन नंबर 1 में, तो ये हो जाएगा सिग्मा सी की जगह मैं लिख देता हूं 2.22 sigma S divided by E C. E C की वैल्यू है मेरे पास 1 into ten S to power 5 plus sigma S upon E S. E S की वैल्यू है 2 into ten S to power 5 is equal to alpha C, alpha C है 18 into ten S power minus six minus alpha S है हमारे पास 11 into ten S to power minus six into del T, change in temperature, that is T two minus T one. T two है हमारे पास 200, टी वन है हमारे पास 10, तो जाएगा 200 माइनस 10। सॉल्व कर लेते हैं हम इस इक्वेशन को, हमको सिग्मा एस की वैल्यू मिल जाएगी। सॉल्व करने पे सिग्मा एस हमको मिल रहा है 48.89 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। एंड यहां से अब मैं इक्वेशन नंबर 3 का यूज करते हुए सिग्मा सी निकाल सकता हूं, that is 2.22 times of sigma S, that is 48.89। Solve करते हैं इसको, तो सिग्मा सी आ रहा है यहाँ पर 108.55 न्यूटन पर M M square, M M square. So this is our required solution. I hope आपको जितने हमने अब तक कंसेप्ट पढ़े उनका इंप्लीमेंटेशन अच्छे से क्लियर हो गया होगा। सेम तरीके के क्वेश्चंस अगर आप चाहें तो कॉन्ट्रैक्शन के भी देख सकते हैं, जहां हम कूलिंग कर रहे होंगे। जो भी टेक्स्ट बुक आप रिफर कर रहे हैं उसमें आपको नंबर ऑफ क्वेश्चंस मिल जाएंगे। सभी में जो मैंने कंसेप्ट बताए हैं वो इंप्लीमेंट होते हैं। तो आई होप आपको अब तक के जितने टॉपिक्स थे हमारे मॉड्यूल नंबर 1 के वो क्लियर हो जाते हैं। आज के इस वीडियो के साथ, इस पर्टिकुलर वीडियो के साथ हमारा जो मॉड्यूल नंबर 1 है वो कंप्लीट होता है। नेक्स्ट मॉड्यूल से हम लोग देखेंगे complex stresses, that is principal stress and strain का टॉपिक देखेंगे। अगर आपको हमारे अब तक की वीडियोस पसंद आए तो हमारे इस वीडियोस को लाइक करना एंड शेयर करना ना भूलिए। अगर आप हमारे इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, नीचे बने बेल आइकन को जरूर दबाइए ताकि हमारे लेटेस्ट नोटिफिकेशंस आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। मेरे और मेरे GATE ACADEMY PLUS टीम की तरफ से आप सभी को थैंक यू।